श्री गणेशाय नमः। नमस्कार मित्रों, स्वागत करती हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चैनल GYAN GANGA में। चंद्रमा की कलाओं के ज़्यादा या कम होने के अनुसार ही महीनों को दो पक्षों में बांटा गया है, जिन्हें कृष्ण पक्ष या शुक्ल पक्ष के नाम से जाना जाता है। पूर्णिमा से अमावस्या तक के बीच के दिनों को कृष्ण पक्ष कहा जाता है। वहीं इसके उलट अमावस्या से पूर्णिमा तक का समय को शुक्ल पक्ष के नाम से जाना जाता है। इस वीडियो में बात करेंगे सितंबर 2020 में कृष्ण पक्ष व शुक्ल पक्ष की तिथियों कब से कब तक है तथा क्या है इन तिथियों का महत्व। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। अमावस्या और पूर्णिमा के बीच के अंतर को शुक्ल पक्ष के नाम से जाना जाता है। अमावस्या के बाद के पंद्रह दिन इस पक्ष में आते हैं। अमावस्या के अगले ही दिन से चंद्रमा का आकार बढ़ना शुरू हो जाता है। इस दौरान चंद्रबल मजबूत होता है और यही कारण है कि कोई भी शुभ कार्य करने के लिए इस पक्ष को उपयुक्त और सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। किसी भी नए कार्य की शुरुआत भी शुक्ल पक्ष में ही की जाती है। सितंबर माह में शुक्ल पक्ष की तिथियां हैं एक सितंबर से दो सितंबर, उसके पश्चात 18 सितंबर से 30 सितंबर तक रहेंगी। पूर्णिमा और अमावस्या के मध्य के भाग को कृष्ण पक्ष कहा जाता है। ऐसा माना जाता है कि पूर्णिमा के अगले ही दिन से कृष्ण पक्ष शुरू हो जाता है। कृष्ण पक्ष को किसी भी शुभ कार्य के लिए उचित नहीं माना जाता और ऐसा माना जाता है कि इस पक्ष में या इसके पक्ष के दौरान कोई भी ऐसा कार्य नहीं करना चाहिए जो शुभ हो, जैसे शादी, मुंडन या घर में कोई भी अन्य विशेष अवसर। कृष्ण पक्ष की तिथियां सितंबर माह में 3 सितंबर से 17 सितंबर तक रहेंगी। तो ये थी जानकारी सितंबर माह में पड़ने वाले कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की तिथियों के बारे में। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।